दोस्तों, गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल preparation अड्डा को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल preparation अड्डा के अंदर। आज देखने वाले हैं मात्रक, जो कि इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इस चैप्टर में से कुछ ना कुछ आएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे इसमें से और बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, आप एकदम देख के ही आंसर लगा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मात्रक ये दोनों ही तरह के students के लिए हैं, चाहे वो इलेक्ट्रिकल के हों या फिर मैकेनिकल वाले हों, सभी के लिए है ये। ये basic science and engineering drawing से अपलोड किया जा रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर जरूर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट की तरफ से। भौतिक विज्ञान क्या है? तो भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकृति में होने वाली घटनाओं का आप मैथमेटिकली एनालिसिस करते हो, आप उनको देखते हो, उनके फॉर्मूलेज बनाते हो, उनके ऊपर गणनाएं करते हो। तो वो शाखा कहलाती है साइंस की भौतिक विज्ञान। इसके अंदर आता है भौतिक राशियाँ। तो भौतिक विज्ञान में जो आपने घटनाएं देखी हैं, उन घटनाओं को वर्णन करने, करने के लिए आप जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हो वो कहलाती है राशियाँ। या फिर दूसरे शब्दों में यूं कहें कि राशियाँ वो होती हैं जो भौतिक विज्ञान के होने वाले तभी सभी तरह के फिनोमिनास को वर्णित करती हैं, एक्सप्लेन करती हैं। यहाँ पर आ जाते हैं जितने भी आपके पास फिजिकल क्वांटिटीज थी जो आपने फिजिक्स में देखी, बाहर जो आपके चारों तरफ हो रहा है, बहुत तरह की घटनाएं हो रही हैं, उनको आपने देखा, उनको आपने वर्णित करने की कोशिश की फिजिकल क्वांटिटी को मात्रक में। तो अब मात्रक क्या होता है? तो मात्रक वो चीज़ होती है जो फिजिकल क्वांटिटी को मीज़र करती है। जैसे कि आप एक बात कर लेते हैं कि किलोग्राम, तो किलोग्राम किसका यूनिट है? आपको पता है ये वजन का है, मतलब मास का यूनिट है, द्रव्यमान का। तो इसका मतलब द्रव्यमान को मापने के लिए आपको मास माप, मापने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, मतलब वो है आपके पास किलोग्राम। तो इसी तरह से आपके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको मापने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए। जैसे कि कोई बंदा किसी स्पीड से चल रहा है तो इसकी स्पीड को नापने के लिए आपको कुछ चाहिए। तो जिस चीज़ को मीज़र करना है और जिस चीज़ में मीज़र करना है, इन चीज़ों में आपको फ़र्क करना पड़ेगा। जैसे कि मैं कहूँ दस किलोग्राम, तो दस जो बता रहा है ये क्या चीज़, और इसका यूनिट मतलब हो गया किलोग्राम। तो किलोग्राम भी बता रहा है कि हमने कौन सी चीज़ को मीज़र किया है। तो यहाँ पर हमने जो मीज़र किया है वो किया है मास को, मतलब द्रव्यमान को। तो ये पहला वाला कहलाता है इसका संख्यात्मक मान और ये दूसरा वाला कहलाता है इसका मात्रक। तो मात्रक वो होते हैं जो किसी फिजिकल क्वांटिटी को बताते हैं कि हमने कौन सी फिजिकल क्वांटिटी मापी है। तो पूरा इंटरनेशनल सिस्टम है जिसको कहते हैं एसआई, उसने सात ऐसे मात्रक लिए हैं जिनको मूल मात्रक कहा गया। मैंने आपको ट्रिक बताई थी M K S A K K A, metre, kilogram, second, ampere, candela, kelvin, amount, मतलब मात्रा। तो ये सात ऐसे हैं जो फंडामेंटल हैं, मूल मात्रक हैं। तो इन मूल मात्रकों को यूज करके ही व्युत्पन्न मात्रक बनाए गए हैं। ये मूल मात्रक हैं इसलिए इनको बोलते हैं आधारी मात्रक।
आधारी मात्रक। ऐसा यूनिट ने दो यूनिट और बनाई है फंडामेंटल, जो आधारी नहीं है, संपूरक है, कॉम्प्लीमेंट्री हैं, उनको बता देता हूं आपको। एक तो है आपके पास सॉलिड एंगल, ठोस कोण, ठोस कोण, इसको घन कोण के नाम से भी जानते हैं। दूसरा है समतल एंगल, समतल कोण, समतल कोण। अब देखिए समतल कोण और घन कोण क्या होता है। जैसे मैं एक समतल पर, एक प्लेन पर जो एंगल बनाता हूँ, सपोज that मैंने ये ड्रॉ किया थर्टी डिग्री, तो ये प्लेन एंगल है, मतलब समतल कोण। इसका मात्रक होता है रेडियन, आपने कितने रेडियन का बनाया है ये एंगल। लेकिन अगर आप सॉलिड एंगल की बात करोगे तो किसी थ्री डी ज्योमेट्री के अंदर, मान लेते हैं आपके पास गोला है और आपने गोले के अंदर से कोण निकाल दी, तो जो कोण बनाएगा यहाँ पर वो कहलाएगा घन कोण। इसका मात्रक स्टेरेडियन होता है, ठीक है। तो मूल मात्रक आपने समझ लिए, जिनको हमने आधारी मात्रक कहा, संपूरक मात्रक आपने समझ लिए, जिनको हमने सप्लीमेंट्री एंगल कहा, तो ये होते हैं। तो मूल मात्रक कितने होते हैं? मूल मात्रक होते हैं सात, संपूरक मात्रक कितने होते हैं? दो। तो इन मूल मात्रक और संपूरक मात्रकों को बना करके और अन्य भौतिक फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए कुछ अन्य राशियों की और जरूरत पड़ी, जिनको कहा गया व्युत्पन्न मात्रक। जैसे कि मैं एक नॉर्मल बात करूं कि आपको वेग को मापना है, तो वेग क्या होता है? ये होता है लंबाई या फिर दूरी या फिर दूरी बटा समय। तो स्पीड जो होती है, वेग जो होता है, वेलोसिटी, वो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो अब देखिए दूरी को आपको मापना पड़ेगा, किस चीज़ में नापते हैं दूरी को? ये नापते हैं मीटर में, अभी बताया मैंने फंडामेंटल के अंदर। और समय को मात्र मापते हैं सेकंड में। तो ये ऐसी क्वांटिटी बन गई वेग जिसको मीटर और सेकंड दोनों में नापा जा रहा है। तो जिसमें एक से ज़्यादा भौतिक राशियां यूज हो जाती हैं वो कहलाते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा मात्रक यूज हो जाते हैं, मूल मात्रक यूज हो रहे हैं एक से ज़्यादा, उसको कहते हैं व्युत्पन्न मात्रक। एक से ज़्यादा मात्रक मतलब यहाँ मीटर भी हुआ है और सेकंड भी हुआ, तो मीटर भी आधारी मात्रक है और सेकंड भी मूल मात्रक है, तो ये दोनों ही मूल मात्रक हैं। तो इन दोनों मूल मात्रकों को यूज किया आपने एक नया मात्रक बना दिया मीटर पर सेकंड, तो ये मात्रक है वेग का, ध्यान रहे वेलोसिटी का मात्रक है, इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही बहुत सारे मात्रक हैं, इनको रिप्रेजेंट करने के लिए जा रहा हूँ। एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, विमा भी पूछी जाती है, विमा क्या होती है, इंग्लिश में बोलते हैं इसको डायमेंशन। तो डायमेंशन क्या होती है, जैसे कि आपके पास लंबाई को नापने के लिए आपको एल यूज़ करना होगा, और अगर वजन नापना है तो आपको उसमें मास यूज़ करना पड़ेगा, और अगर समय मापना है तो आपको टी यूज़ करना पड़ेगा। जनरली ये तीन यूज़ होते हैं, इनको आप दिखाते हो एम एल टी की फॉर्म में। अगर कोई मात्रक नहीं है तो M naught L naught T naught की फॉर्म में, और इसको स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर बंद कर देते हैं। जैसे कि मैं एक नॉर्मल बात करता हूँ कि लंबाई आप मीजर करते हो, तो लंबाई किस चीज़ में मेजर की जाती है? मीटर में। तो मीटर में आ गई लंबाई, तो आप इसको दिखाओगे एल ऐसे। और अगर मैं कहूँ द्रव्यमान तो आप दिखाओगे एम, मैं कहूँ समय तो आप दिखाओगे टी, इस तरह से। तो हमारे पास जो फंडामेंटल है उनको तो आप ऐसे लिखोगे मूल मात्रक, लेकिन जो व्युत्पन्न मात्रक है उसे कैसे लिखोगे? तो उसे लिखने के लिए जैसे कि आपके पास वेग था तो वेग का मात्रक हो जाएगा मीटर का, मीटर का मात्रक होता है एम, सॉरी एल, एल हो गया मीटर का मात्रक। और अगर सेकंड की बात करें तो इसका हो गया टी, तो एल टी, लेकिन ऊपर लिख दिया मैंने तो एल टी माइनस वन दिखाएंगे, क्योंकि सेकंड जो है नीचे था, मैंने ऊपर करके दिखाया, तो एल टी माइनस वन जिसको कहते हैं L upon, L upon T, तो इसको एल टी माइनस वन भी कहते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे व्युत्पन्न मात्रक हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, उनको देखते हैं। तो अब देख लेते हैं कुछ आधारी मात्रकों से उत्पन्न व्युत्पन्न मात्रक। तो इसको कहेंगे व्युत्पन्न, यहाँ को लिखता हूँ व्युत्पन्न, व्युत्पन्न मात्रक मतलब ड्राइव्ड, ड्राइव्ड यूनिट। तो यह है व्युत्पन्न मात्रक। तो व्युत्पन्न, व्युत्पन्न मात्रक कब बनते हैं? जब आप मूल मात्रकों को यूज करते हो। मतलब आपके पास सात हैं, एम के एस ए के के ए, इनमें से अगर कोई मात्रक यूज करते हो, दो से ज्यादा मात्रक, दो या दो से ज्यादा मात्रक यूज करते हो तो उनको कहते हैं व्युत्पन्न मात्रक। तो वही देखने वाले हैं व्युत्पन्न मात्रक हमारे पास आखिरकार है तो है क्या। तो व्युत्पन्न मात्रक देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कोई राशि लेनी पड़ेगी। चलो पहला बात करते हैं चाल की। चाल क्या होता है? चाल बराबर होता है दूरी अपॉन समय। तो दूरी को नापते हैं आप लेंथ में, मतलब एल, और समय की बात की जाए तो ये टाइम है, मतलब टी में मेजर करोगे। हमें एक साथ दिखाना पड़ता है तो ये हो जाएगा एम है नहीं तो एम के पावर दिखा देंगे नोट, जिसकी पावर जीरो होती है उसका मात्रा, उसका मतलब वन होता है, ठीक है। तो इसका वन मतलब है, तो एम की पावर जीरो मतलब वन मतलब, मतलब है इसका, मतलब ये चीज़ नहीं है इसके अंदर, कहने की बात ये है। एल ऊपर है तो ऊपर ही रहने दिया, टी नीचे है तो ऊपर जाएगा तो इसकी पावर माइनस का वन हो जाएगी। तो M naught L T minus one, ये आपको कहीं कहीं एल टी माइनस वन के रूप में भी मिल सकता है। वो तो मैंने स्टैंडर्ड लिख दिया आपको, जो चीज़ नहीं है उसको पावर जीरो दिखा दो, M zero L one T minus one, तो L T minus one, L T minus one से भी आप देख सकते हैं। वहीं अगर वेग की बात की करोगे आप तो वेग क्या होता है? विस्थापन बटा समय, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। अब डिस्प्लेसमेंट को किस चीज़ में नापते हो आप? डिस्प्लेसमेंट है मतलब विस्थापन है, तो ये भी लंबाई है तो इसको भी एल में मेजर करोगे, समय है तो इसको टाइम से, तो क्या लिखोगे आप? एल टी माइनस वन। इसी तरह से तीसरे नंबर पर आता है त्वरण। त्वरण क्या होता है? वेग परिवर्तन, वेग परिवर्तन अपॉन समय अंतराल। समय अंतराल का मतलब हो गया समय। तो वेग परिवर्तन मतलब वेलोसिटी, और वेलोसिटी का हम निकाल चुके हैं ऊपर एल टी माइनस वन, तो एल टी माइनस वन यहाँ लिख दो। और समय का क्या होता है टी। अब ये टी ऊपर जाएगा तो एक तो टी माइनस वन पहले से ही था, एक और पहुँच गए तो टी की पावर माइनस का टू, तो एल टी माइनस टू हो जाएगा क्या त्वरण। चौथे नंबर का क्या आता है, चौथे नंबर का देख लेते हैं। चौथे नंबर पर आता है क्षेत्रफल, मतलब एरिया। तो क्षेत्रफल जब भी आपको नापना हो, चाहे स्क्वायर हो, तो स्क्वायर का क्या होता है, ए का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर। आयताकार है, रेक्टेंगल है, तो आप लेंथ इंटू ब्रेथ कहते हो, मतलब दो बार आप लंबाई लंबाई की मीटर मीटर की दो बार मल्टीप्लाई करते हो, तो मीटर इंटू मीटर की दो बार मल्टीप्लाई करते हो तब जाकर वो एरिया निकलता है। तो मीटर को नापते हैं आप एल में, अगले मीटर को भी एल में, तो ये हो जाएगा एल का स्क्वायर। तो क्षेत्रफल का पता लग गया आपको। पांचवा आता है आपके पास क्षेत्रफल के साथ आता है आयतन। तो आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो लंबाई का मात्रक है एल, क्योंकि लंबाई को आप एल मीटर से ही नापोगे। बी मतलब चौड़ाई, चौड़ाई को आप काय काय से नापोगे, फिर से मीटर से नापोगे। ऊंचाई रही तो ऊंचाई को भी आप मीटर से ही नापोगे। तो यहाँ एल की तीन बार मल्टीप्लाई हो गई, तो ये हो जाएगा एल की पावर थ्री। तो इस तरह से आपको देखना है, सब इजी है, कोई टफ नहीं है, इस तरह से आपको सॉल्व करना है। आगे देखते हैं और बहुत सारे मात्रक हैं। तो बल को कैसे देखना, ये भी देखना आपका छठे नंबर का है बल। तो बल का मात्रक क्या होता है, मतलब फोर्स। फोर्स क्या होता है, मास मतलब M into acceleration, M A. आपने F, F is equal to M A, M A बहुत फॉर्मूला पढ़ा होगा, तो वही यही है। अब देखिए एम क्या, मास, मास को हम काय बनाते हैं, कैपिटल एम से। अब ए क्या, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन आपने भी निकाला, ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका मात्रक होता है। तो मीटर क्या हो गया, एल पर सेकंड स्क्वायर। तो पर सेकंड स्क्वायर जब ऊपर को जाएगा तो टी की पावर माइनस का टू हो जाएगा। तो ये हो गया M L T minus two. Direct याद रखना आपको, M L T minus two बल का होता। अब सातवें नंबर पर आता है, उसकी देख लेते हैं दाब। दाब क्या होता है, दाब होता है बल अपॉन क्षेत्रफल। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को कहते हैं दाब। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं, दाब। अब देखिए बल का मात्रक आपने क्या निकाल रखा, M L T minus two. क्षेत्रफल का क्या होता है, एल टू। तो एक एल ऊपर था और दो एल नीचे है, तो नीचे वाला एक एल खत्म हो जाएगा, तो ऊपर रहेगा एम, ये वाला एक एल बचा यहाँ से, तो ऊपर जाएगा तो एल की पावर माइनस का वन, टी की पावर माइनस का टू पहले से चल रहा है, तो इसका मात्रक हो जाएगा ये। आठवें नंबर पर बात करते हैं, आता है घनत्व।
घनत्व क्या होता है? घनत्व होता है द्रव्यमान अपॉन आयतन, द्रव्यमान अपॉन आयतन। ये भी इजी है। द्रव्यमान का क्या होता है? एम, और आयतन का क्या होता है? एल की पावर थ्री। ये हो जाएगा एम एल की पावर माइनस थ्री, मतलब, मतलब मीट किलोग्राम, मतलब mass per unit per cube of length. Per cube of length का मतलब है एम अपॉन एल क्यूब। ठीक है, अगला देखते हैं नाइन्थ। इसके बाद आता है नौवें नंबर पर आता है संवेग। संवेग का क्या होता है ये देख लेते हैं। संवेग, इसको हम बोलते हैं मोमेंटम। मोमेंटम होता है पी से निरूपित किया जाता है इसको, पी is equal to होता है एम वी। जब किसी भी वस्तु के अंदर मास है और वो वस्तु चल रही है तो इन दोनों के गुणनफल को बोलते हैं मोमेंटम। अब मास का क्या होता है? कैपिटल एम, और वेलोसिटी का क्या होता है? एल टी की पावर माइनस वन, क्योंकि वेलोसिटी हो या वेग हो ये मीटर पर सेकंड में आता। तो M L T minus one, ये भी बहुत ईजी था। इसके बाद आता आवेग, इम्पल्स बोलते हैं इसको, इम्पल्स। तो आवेग का मात्रक कैपिटल I का मात्रक होता है एफ इंटू टी, और दूसरा मात्रक होता है कि संवेग परिवर्तन को आवेग कहते हैं। अब जो संवेग का मात्रक होगा वो संवेग परिवर्तन का भी होगा, मतलब M L T minus one. तो इसका मात्रक यही होता है, संवेग परिवर्तन का मात्रक क्या होता है? M L T minus one, जिसको आवेग कहते हैं। अगला आता है मात्रक जो कि इंपॉर्टेंट है, पृष्ठ तनाव का। पृष्ठ तनाव का पृष्ठ तनाव होता है कि किसी भी वस्तु के एकांक लंबाई पर लगने वाले बल को, जब ये वस्तु रखी जाती है किसी द्रव के ऊपर तो उसकी एकांक लंबाई पर लगने वाले बल को बोलते हैं पृष्ठ तनाव। तो इसका मात्रक क्या होगा? अब देखिए बल का मात्रक मैं आपको बता चुका हूँ, M L T minus two, नीचे है एल, तो एल से एल कट गया, आया एम टी माइनस टू, ये भी ध्यान रहे। पृष्ठ तनाव हो गया। आगे चलते हैं, ट्वेल्व नंबर पर आता है बल आघूर्ण। बल आघूर्ण इसको हम टॉ कहते हैं। ये होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब फोर्स इनटू लंबवत दूरी, तो फोर्स का मात्रक क्या होता है? M L T minus two. वहीं एल आर क्या, लंबाई, मतलब त्रिज्या भी कह दो, कुछ भी कह दो, त्रिज्या कह दो, लंबाई कह दो, तो इसकी भी, ये भी दूरी का मात्रक है। लंबाई है तो दूरी है, तो इसका दूरी का मात्रक क्या होगा? मीटर। तो आप मीटर को कहोगे एल से। कंबाइंड रूप से क्या कह दोगे? M L two T minus two. तो जितनी भी एनर्जी के यूनिट होते हैं वो यही होते हैं, M L two T minus two, जितनी भी एनर्जी की। और मैंने आपको बताया था जब बल के अंदर दूरी का मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो एनर्जी बन जाता है। जैसे कि W is equal to F D cos theta, आपने देखा होगा वर्क का फॉर्मूला।
तो एफ़ इंटू डी मतलब फोर्स की मल्टीप्लाई कर दी डिस्टेंस है तो एनर्जी बन गई, मतलब वर्क बन गया, तो उसका भी यही यूनिट होगा M L two T minus two. तो सभी तरहों की, चाहे गतिज ऊर्जा हो, स्थितिज ऊर्जा हो, सबका यूनिट यही होता है M L two T minus two, चाहे आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आता है कार्य का मात्रक, ये मैंने आपको बता दिया। आता है कोणीय वेग का मात्रक, कोणीय वेग जिसको हम ओमेगा से दिखाते हैं। ओमेगा क्या होता है? कोणीय विस्थापन अपॉन समय। अब कोणीय विस्थापन मतलब होता है थीटा, थीटा का होता है कोई मात्रक नहीं, तो थीटा का कोई मात्रक नहीं है। अब नीचे है टाइम, जब टाइम ऊपर जाएगा तो टी की पावर माइनस का वन हो जाएगा। तो ये होता है कोणीय वेग का टी की पावर माइनस वन। गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, सभी तरह की ऊर्जाओं का मात्रक क्या होता है? एम एल टू, याद रखने रख लेना M L two T minus two, ध्यान रहे। अगला टॉपिक आता है इसी में समानता का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ होमोजीनिटी। ये क्या कहना चाहता है? ये ये कहना चाहता है कि आपके पास कोई फॉर्मूला है, जैसे कि v बराबर u plus A T, तो ये ये कहना चाहता है कि हम समान विमाओं वाले वाली राशियों को ही जोड़ सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा मीटर है, तो दो मीटर में आप दो मीटर ऐड कर दोगे तो फोर मीटर हो जाएगा। अगर दो मीटर में तीन किलोग्राम ऐड करोगे तो ऐड नहीं होगा ना, क्योंकि ये मीटर है और ये किलोग्राम है। तो ये है लॉ ऑफ होमोजेनिटी कि आप एक समान राशियों को ही जोड़ सकते हैं, एक समान राशियों को ही आप घटा सकते हैं। तो समान राशियों को ही जोड़ा जा सकता है और समान राशियों को ही घटाया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पर ये राशि और ये राशि जुड़ रही है तो इसका मात्रक इसके मात्रक के इक्वल होगा, तो इसका मात्रक इसके मात्रक के भी इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों इसके इक्वल हैं और ये दोनों के मात्रक आपस में इक्वल हैं, तो इन दोनों का मात्रक इसके मात्रक के इक्वल होगा। ऐसा मत कर देना इसका मात्रक लिखा आपने, इसका मात्रक लिखा, उसको जोड़ दिया, मात्रक जुड़ते नहीं है, बस मात्रक है बराबर है, मात्रक इसका मात्रक इसके मात्रक के बराबर होगा और इन दोनों का यूनिट वो इसके अकेले के यूनिट के बराबर होगा। चेक कर लेते हैं, v बराबर क्या होता है, u plus A T, जहाँ पर v जो है ये फाइनल वेलोसिटी है, वेलोसिटी अंतिम वेग है, कोई चाल चल रहा है वस्तु, ऑब्जेक्ट वस्तु, उसका अंतिम वेग है। वहीं u की बात करें तो उसका प्रारंभिक वेग है, और ये a जो है वो त्वरण है, एक्सीलरेशन है उसी वस्तु का, और t time है। तो देखिए कैसे ये प्रूफ होता है। तो v का यूनिट जो होना चाहिए वो u, u के यूनिट का होना चाहिए। अब ये है अंतिम वेग और ये है प्रारंभिक वेग, और वेगों की यूनिट होती है समान, होती है एल टी माइनस वन। तो इन दोनों की यूनिट आ गई समान। क्या u की यूनिट ए टी के बराबर है, तो इसको भी देख लेते हैं। तो u की यूनिट बराबर क्या है, एल टी माइनस का वन। अब ए टी की यूनिट देख लेते हैं। ए क्या है, ए है एक्सीलरेशन मतलब त्वरण, और त्वरण का यूनिट हमने निकाल रखा अभी L T minus one, L T minus two, L T minus two होता है त्वरण मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसमें मल्टीप्लाई हो रही है टाइम की, मतलब टी की।
तो यहाँ है माइनस टू पावर, यहाँ है वन पावर, ये माइनस का टू और यह है प्लस का वन, तो माइनस की वन बचेगी, तो एल टी माइनस वन आ गई। क्या एल टी माइनस वन थी ऊपर वाले की? जवाब है यस। तो इसका मतलब ये है एक समान विमाओं वाली राशियों को ही घटाया जा सकता है और एक समान विमाओं वाली राशियों को ही जोड़ा जा सकता है। अब दूरी को मापने के लिए कुछ बड़े-बड़े मात्रकों का भी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि एक आता है खगोलीय मात्रक, जिसको हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होती है? सूरज और अर्थ के बीच की जो एवरेज डिस्टेंस है इसको बोलते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ए यू के नाम से जाना जाता है। तो ये बहुत बड़ी यूनिट है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, इसको बोलते हैं खगोलीय दूरी या खगोलीय मात्रक। इसकी वैल्यू होती है लगभग पंद्रह करोड़। तो इसको आप ऐसे लिखोगे one point four nine five into ten to the power eleven metre, तो ये लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास वैल्यू है। तो ये होती है वन ए यू इक्वल. तो वन ए यू इक्वल किसके होता है? One point four nine five into ten to the power eleven metre के, ठीक है। अब दूसरा आता है ऐसे ही एक लाइट ईयर। लाइट ईयर क्या होता है? तो लाइट ईयर जब प्रकाश एक साल तक निर्वात में चलता रहता है, चलता रहता है, तो उसके द्वारा जितनी दूरी तय की जाती है वो होता है वन लाइट ईयर। तो एक लाइट ईयर होता है nine point four into ten to the power fifteen metre के। ये आपको याद रखनी है वैल्यू डायरेक्ट। तीसरे नंबर पर आता है पारसेक। तो पारसेक दूरी का बहुत बड़ा मात्रक है। ये होता है, अगर इसकी वैल्यू निकालोगे, एक पारसेक की वैल्यू होती है three point zero into ten to power sixteen metre के। तो इतनी होती है एक पारसेक की वैल्यू। और पारसेक की वैल्यू अगर प्रकाश वर्ष में निकालोगे तो एक पारसेक 3.26 प्रकाश वर्ष के बराबर होता है, मतलब लाइट ईयर के बराबर होता है। तो इतने लाइट ईयर जब हो जाएंगे तब जाकर एक पारसेक बनेगा। मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबी दूरी हो गई है ये, बहुत ही ज़्यादा लंबी दूरी का, लंबी दूरी को मापने वाली यूनिट हो गई हैं। जैसे कि एक मिलीमीटर होता है छोटी से छोटी, फिर सेंटीमीटर होता है, फिर डेसीमीटर होता है, फिर डेकामीटर होता है, फिर मीटर होता है। तो इसी तरह से ये भी ऐसे ही बढ़ते, फिर किलोमीटर होता है, फिर इसी तरह से लाइट ईयर आता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट आती है, पारसेक आते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी दूरी को मापने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।